नमस्कार दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सबका एक बार फिर से Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। हम लोग जैसा कि पिछली क्लास में पढ़ रहे थे class-10th के वैद्युत चैप्टर के numerical, आज हम उसी को आगे बढ़ाते हुए एक नया वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम लोग पढ़ रहे थे क्या, class-10th वैद्युत चैप्टर के numerical आंकिक प्रश्न। इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर 30 तक हम लोग पढ़ चुके थे, आज उसके आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर 30 तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, आज क्वेश्चन नंबर हम लोग पढ़ते हैं 31। इसमें फिगर दिया है, कुंजी बनी हुई है ये, ये दे रहा है 1 ओम, ये दे रहा है 4 ओम, ये दे रहा है 1 ओम और ये दे रहा है 6 ओम। इसमें दिया हुआ है 2 ओम। यहाँ पे भी एक प्रतिरोध तार जुड़ा हुआ है और जिसका मान दे रहा है 1 ओम। ये कुंजी है, ये बैटरी जुड़ी हुई है 12 वोल्ट की, 12 वोल्ट की बैटरी है। ये धारा है इसमें आई, यही धारा इसमें से होके जाएगी। यहाँ पे जाके ये धारा दो भागों में विभाजित हो जाती है, ये धारा I one और ये धारा आई टू। इधर फिर ये वापस जब आएगी तो धारा आई आएगी, इसमें हो गई आई टू। कह रहा है संलग्न परिपथ में बहने वाली वैद्युत धारा स्मॉल आई का मान ज्ञात कीजिए। हमें ज्ञात क्या करना है, स्मॉल आई का मान ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे तुल्य प्रतिरोध पूरे परिपथ का। तो हम इनको नाम दे देते हैं। नाम किस प्रकार देंगे, ये हो गया आर वन, ये हो गया are to, ये हो गया आर थ्री, ये है आर फोर, ये है आर फाइव, ये दे रहा है आर सिक्स, ये दे रहा है। इसके बाद सॉल्व करेंगे तो देखेंगे कि यहाँ से धारा, वैद्युत धारा, जब इस कुंजी को हम बंद करते हैं तो परिपथ में वैद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। यहाँ से ये धारा जो जा रही है आई, ये सेम होगी क्योंकि इन दोनों में से धारा सेम आई जा रही, तो ये दोनों किस में दे रहा है, श्रेणी क्रम में। तो आर वन व are to का तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे।
जब R1 और R2 का तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो श्रेणी क्रम का फार्मूला होता है प्रतिरोध का R बराबर R1 plus R two. तो हम लोग ले लेंगे are dash, are dash बराबर लेंगे R one plus R two. जब आर डैश बराबर लेंगे R one plus R two तो आर वन दे रहा है एक ओम, ये दे रहा है दो ओम, बराबर हो जाएगा तीन ओम। ये हो गया R one plus R two का मान। यहाँ से धारा गई दो भागों में विभाजित हो गई। अब ये जो धारा जाएगी I one, वो इन तीनों में सेम होगी, और जब धारा सेम होती है तो वो किसमें होते हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं। तो ये तीनों किसमें हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो निकालेंगे R three comma R four व आर सिक्स का तुल्य प्रतिरोध। इसका जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो ये तो इन तीनों दे रहा है श्रेणी में, और श्रेणी का फार्मूला होता है आर डैश लिया था, इसको आर डबल डैश ले लेंगे। ये है one plus four plus one हो जाएगा चार एक पाँच एक छः छः ओम। अब इसमें धारा I one I two I one, इसमें धारा आई टू, धारा इसकी कुल धारा। अब जैसा कि हम इसको क्या करें, इसके स्थान पर हम एक प्रतिरोध बना लिया। ये जैसे ये दे रहा था, ये ये वाला दे रहा है सिक्स ओम, और इन तीनों के स्थान पर एक प्रतिरोध आ गया, और जिसका कितना दे रहा है मान छः ओम। अब देख रहे हैं कि इसमें धारा अलग, इसमें धारा अलग। जब धारा अलग अलग होगी तो ये किसमें होंगे, समांतर क्रम में होंगे। तो इसमें लगाएंगे समांतर क्रम का फार्मूला। तो ये सिक्स ओम और इसका जो आर डबल डैश आया था ये सिक्स ओम किसमें होंगे, समांतर क्रम में होंगे। तो आर डबल डैश हुआ आर फाइव का तुल्य प्रतिरोध, इसका निकालेंगे तुल्य प्रतिरोध। तो जब इसके तुल्य प्रतिरोध की बात करेंगे तो इसका जो तुल्य प्रतिरोध होगा समांतर क्रम का होता है वन अपॉन आर बराबर, तो आर इसको ट्रिपल डैश मान लो, बराबर होता है आर वन, आर वन की जगह दे रहा है आर डबल डैश और ये दे रहा है R five, R double dash दे रहा है सिक्स और आर फाइव भी दे रहा है सिक्स, ये हो गया टू अपॉन सिक्स मतलब वन अपॉन थ्री। तो one upon R triple dash बराबर वन अपॉन थ्री, तो आर ट्रिपल डैश कितना आ जाएगा, आर ट्रिपल डैश बराबर आएगा तीन ओम। क्या आ गया भैया, आर ट्रिपल डैश बराबर आ गया तीन ओम। ये भी हो गया। अब देखते हैं अगले फिगर से समझने की कोशिश करते हैं। अब इतने पूरे को मिला के बना दिया गया एक, क्या बना दिया गया, एक प्रतिरोध। इस चारों की जगह पे क्या रखा गया, एक प्रतिरोध रखा गया आर ट्रिपल डैश। तो ये यहाँ से धारा आई जिसका मान था, ये जिस दोनों प्रतिरोध थे इनको मिलके बना था तीन ओम, तो एक ये तीन ओम हो गया इसके बाद क्या दे रहा है, इसके बाद बता रहा है कि इन तीनों चारों को जोड़ के भी एक लगाया गया। जो धारा इससे I one जा रही थी वही धारा इसको मिला के I one है, तभी तो ये निकली, दो भागों में बटी थी, लेकिन टोटल धारा कितनी थी वही ये आई थी। तो यहाँ से फिर ये एक जुड़ गया, या ऐसे ना जोड़ के आप ऐसे जोड़ लीजिए, फिर बाद में बैटरी जुड़ गई, इधर कुछ है नहीं। अब ये दे रहा है कितना, तीन ओम, ये भी आ रहा है तीन ओम। अब यहाँ से धारा आई गई, यहाँ से धारा आई गई, तो दोनों में जब धारा समान है तो ये सब पुनः दोनों किस में होंगे, श्रेणी क्रम में होंगे। तो इनका निकालेंगे परिपथ का, अतः परिपथ का तुल्य प्रतिरोध, पूरे परिपथ का जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो श्रेणी क्रम का फार्मूला वही आर बराबर R one plus R two, R one की जगह रखेंगे आर डैश और are to की जगह रखेंगे आर ट्रिपल डैश। तो आर बराबर जो आया वो आर डैश बराबर आया था तीन ओम, आर ट्रिपल डैश बराबर भी आया है तीन ओम, तो तीन और तीन हो गए छः ओम। ये आ गया परिपथ का तुल्य प्रतिरोध या परिणामी प्रतिरोध। हमें निकालना क्या है, कह रहा है कि परिपथ में धारा का मान ज्ञात कीजिए, आई का मान ज्ञात कीजिए। तो निकालते हैं धारा आई, धारा आई बराबर, आई बराबर क्या होता है, V upon R, V upon R. V दे रहा है कितने वोल्ट की बैटरी है, बारह वोल्ट की बैटरी है। आर कितना आया परिणामी, छः ओम आया, तो छः से डिवाइड करेंगे, छः दूनी बारह, दो एम्पियर। तो परिपथ में जो है वो दो एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होगी, या कैपिटल I का जो मान आया वो आया दो एम्पियर। उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। Question number thirty two, question number thirty two की ओर बढ़ते हैं। देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या दे रहा है। फिगर दिया हुआ है, बैटरी दे रहा है एक, दो वोल्ट की बैटरी है, एक प्रतिरोध तार दे रहा है ऐसे, एक है ऐसे, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे, इस प्रकार जुड़ा गया है। ये एक ओम, दो ओम, एक ओम, यहाँ पे पॉइंट है ए, यहाँ पे पॉइंट दे रहा है बी और ये दे रहा है चार ओम। कह रहा है ए व बी के बीच पहले तो ज्ञात करना है, तीन चीज़ें ज्ञात करनी है। ए व बी के बीच निकालना है तुल्य प्रतिरोध, दूसरा कह रहा है बैटरी में प्रवाहित धारा का मान और दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर, दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो निकालते हैं क्या, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। तो परिपथ के तुल्य प्रतिरोध के लिए देखेंगे कि इधर से बैटरी से धारा गई, यहाँ पे ये धारा स्मॉल आई थी, यहाँ से ये दो भागों में बट गई। अगर ये I one है तो ये हो जाएगी आई टू, I one जो जाएगी वो इन तीनों में सेम होगी। जब इन तीनों में ये सेम होगी धारा तो ये तीनों किस में होंगे, श्रेणी क्रम में होंगे। तो एक ओम, दो ओम और एक ओम किसमें दिए गए हैं, श्रेणी क्रम में। तो निकालेंगे एक ओम, दो ओम तथा एक ओम किसमें है, श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, अतः इनका तुल्य प्रतिरोध, इनका जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे आर डैश बराबर तो होगा one plus two plus one बराबर फोर ओम। इसके बाद क्या करेंगे कि इसमें धारा अलग है और इनको तीनों को जो जोड़ के एक आया प्रतिरोध जो चार ओम का था उसमें धारा थी अलग, तो ये और ये किसमें हो जाएंगे, समांतर क्रम में। तो निकालेंगे चार ओम तथा आर डैश का तुल्य प्रतिरोध। इसका जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो क्या हो जाएगा भैया, समांतर क्रम में है तो वन अपॉन are बराबर होगा वन अपॉन चार हो गया ये आर डैश और वन अपॉन चार हो गया ये, हो जाएगा दो बटे चार एक बटे दो। वन अपॉन आर बराबर आया एक बटे दो, आर का गुणा एक में करेंगे आर आएगा, आर का दो का गुणा एक में करेंगे दो ओम आएगा। ये आ गया परिपथ का परिणामी प्रतिरोध। तो ये हमारा आंसर पहला हो गया, फर्स्ट आंसर हमारा ये हो गया। दूसरा कह रहा है कि परिपथ में कुल कितनी धारा प्रवाहित होगी, तो परिपथ में प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करना है। तो परिपथ में प्रवाहित धारा, वैद्युत धारा स्मॉल I बराबर, आई बराबर होता है वी अपॉन आर, और वी आपको कितना दे रहा है, दो वोल्ट की बैटरी लगी है। कितने वोल्ट की बैटरी है, दो वोल्ट की। तो दो वोल्ट की बैटरी हो गई, और आर का जो मान दे रहा है वो अभी दे रहा है दो ओम, आर भी दे रहा है दो ओम, तो दो से दो कैंसिल हो गया, तो आई बराबर जो आया वो आया एक एम्पियर। ये हो गया हमारा दूसरा आंसर। कितने एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होगी, एक एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होगी। ये हो गया सेकेंड आंसर। इसके बाद जो तीसरा पूछ रहा है वो कह रहा है दो ओम के प्रतिरोध में प्रवाहित वैद्युत धारा का मान ज्ञात कीजिए। दो ओम के प्रतिरोध में के सिरों के बीच विभवांतर, सॉरी विभवांतर पूछ रहा है। तो ध्यान दीजिए, दो वोल्ट की ये बैटरी लगी है, ये और जो ये पूरा आया था जिसको हम लोग ने नाम दिया था आर डैश, किसमें थे, समांतर क्रम में। तो समांतर क्रम में जो होता है वो विभवांतर क्या होता है, समान होता है। समांतर क्रम में विभवांतर समान और श्रेणी क्रम में वैद्युत धारा समान। जब ये और ये है समांतर क्रम में तो क्या होगा, ये और ये है समांतर क्रम में आर डैश, जब ये समांतर क्रम में है तो क्या होगा कि वैद्युत विभवांतर समान होगा। तो निकालेंगे इसमें प्रवाहित वैद्युत धारा, तो निकालेंगे दो ओम प्रतिरोध में प्रवाहित धारा, चूंकि धारा तीनों में समान होगी, इसका जो परिणामी विभवांतर दिया गया है वो यही होगा दो वोल्ट, क्योंकि समांतर क्रम में है। तो दो ओम प्रतिरोध में प्रवाहित वैद्युत धारा जब निकालेंगे आई बराबर, और आई बराबर होता है वी अपॉन आर, और इसका जो तुल्य प्रतिरोध आया था आर, वो आया था आर डैश, और आर डैश बराबर आया था चार ओम। तो आई बराबर ये I one ले लिया, वी और वी बराबर आया है कितना, दो वोल्ट की बैटरी है, आर डैश जो आया था अपना वो आर डैश बराबर आया था चार, ये हो गया चार, आएगा दो, एक बटे दो, एक बटे दो को जब भाग देंगे दो से तो आएगा जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। तो इसमें जो वैद्युत धारा प्रवाहित होगी वो कितनी होगी, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। हमें निकालना क्या है कि दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए। तो दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर, जब विभवांतर V निकालेंगे तो V dash मान लो या V1 मान लो, तो V बराबर होता है I R। इसमें वैद्युत धारा जो थी वो थी I1 और R जो दे रहा है वो दे रहा है दो ओम, और I1 बराबर है जीरो दशमलव पाँच, ये हो गया दो, पाँच दूनी हो गया दस, एक अंक बाद दशमलव है तो एक अंक बाद दशमलव, आंसर आ गया एक वोल्ट। जो इसमें के सिरों के बीच, दो ओम के सिरों के बीच जो विभवांतर है वो दे रहा है एक वोल्ट।
देख लीजिए दोनों क्वेश्चन आपके सॉल्व हो गए। तीन चीज़ें पूछ रहा था, नंबर एक पूछ रहा था तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध आ गया। दूसरा पूछ रहा था वैद्युत धारा, वैद्युत धारा स्मॉल आई आ गई। तीसरा पूछ रहा था दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर, तो दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर आ गया, ये हो गया। उम्मीद करते हैं आप सभी को क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। जिसको भी समझ में नहीं आया है वीडियो को बैक करके दोबारा देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी में क्या दिया गया है। इसमें भी फिगर बना हुआ है, एक बैटरी दे रहा है पाँच वोल्ट की, पाँच वोल्ट की बैटरी है। फिर एक प्रतिरोध दिया गया है तीन ओम का, इस प्रकार दे रहा है, अमीटर जुड़ा हुआ है, फिर तीन ओम का प्रतिरोध है। फिगर ज़्यादा अच्छा नहीं बना रहे हैं जिससे जल्दी जल्दी सब न्यूमेरिकल हो पाए। एक ओम और ये जुड़ गया तीन ओम, तीन ओम, ये हो गया इस टाइप का। ठीक, कह रहा है अमीटर का पाठ्यांक ज्ञात कीजिए। अमीटर का पाठ्यांक मतलब इसमें प्रवाहित वैद्युत धारा का मान ज्ञात करना है, और इन दोनों में वैद्युत धारा क्या होगी, सेम होगी। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि सबसे पहले तो निकाल लेते हैं परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। तो देखिए ये तीन ओम, ये इसको दे दिया नाम आर वन, ये R two, R three, R four. तो are to और आर थ्री धारा इधर से जाएगी, दोनों में सेम होगी। जब धारा सेम होती है तो किसमें होते हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं। तो ये होगा आर वन व आर थ्री का तुल्य प्रतिरोध। इसका जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो इस श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में आर डैश बराबर R two plus R three बराबर तीन प्लस एक बराबर चार ओम, ये आ गया चार ओम। इसके बाद जो ये होगा और ये होगा, क्योंकि धारा यहाँ से गई इधर अलग हो गई, इसका इधर अलग हो गई। जब धारा अलग है तो ये किसमें है, समांतर क्रम में। किसमें है भैया, समांतर क्रम में। तो क्या करेंगे कि आर डैश व आर फोर का तुल्य प्रतिरोध, इसका निकालेंगे तुल्य प्रतिरोध। समांतर क्रम का फार्मूला होता है वन अपॉन are बराबर one upon R two plus one upon R one plus one upon R two. इसको मान लिया आर डबल डैश, ये हो गया R dash plus one upon four या आर फोर बराबर one upon four plus one upon four बराबर दो बटे चार, दो से काटेंगे वन अपॉन are dash बराबर आ गया एक बटे चार। आर डबल डैश का वन में मल्टीपल करेंगे हो जाएगा आर डबल डैश, चार का वन में मल्टीपल करेंगे आएगा चार ओम। ये आ गया आर डबल डैश। अब इनको मिला के बनाया गया एक, क्या किया गया, इनको मिला के बना दिया गया एक। तो जब इनको मिला के एक बना दें, यहाँ पूरे की जगह पे एक यहाँ कहीं जोड़ दें, तो धारा ऐसे आएगी, उससे होके और फिर इसमें होके चली जाएगी। मतलब इसमें जो होके जाएगी धारा, इन चार तीनों को जो मिला के ये एक बनाया गया, यहाँ पे एक जोड़ दें तो इसकी धारा और इसकी धारा हो जाएगी सेम, और जब धारा सेम तो एक इसमें हो जाएंगे श्रेणी क्रम में। तो निकालेंगे परिपथ का, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध, और ऊपर से सॉल्व करते हैं परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। जब परिपथ का तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो परिपथ का तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, जब श्रेणी क्रम में है तो श्रेणी क्रम में आर बराबर R double dash plus R one, तो आर बराबर आर डबल डैश हमारा कितना आया है चार, और आर डैश बराबर कितना आया है, आर वन बराबर कितना है तीन, बराबर हो गया सात ओम। नहीं भैया ये दो आएगा, दो से काटेंगे दो आएगा, ये कितना हो जाएगा दो। तो जब ये हो गया दो तो ये हो जाएगा पाँच ओम। प्रतिरोध परिपथ का क्या आया पाँच ओम। पूरे परिपथ में धारा का मान निकाल लो, परिपथ की परिणामी धारा, तो पूरे परिपथ की धारा जब I बराबर निकालेंगे तो I बराबर होता है V upon R. V दे रहा है पाँच वोल्ट, are दे रहा है पाँच वोल्ट, कितना हो जाएगा एक एम्पियर। तो पूरे परिपथ की जो धारा है वो है एक एम्पियर। कितनी है एक एम्पियर। पूरे परिपथ की जो धारा हो गई वो हो गई एक एम्पियर। इसके बाद देखते हैं ये जो एक एम्पियर की धारा जाएगी वो इधर से होके जाएगी, यहाँ पे ये दो भागों में बटेगी, लेकिन अगर कुल धारा देखी जाए तो वही होगी एक एम्पियर। तो इसकी जो परिणामी धारा इतने में है वो है एक एम्पियर की, और इसका परिणामी प्रतिरोध जो दे रहा है वो दे रहा है दो ओम। तो इसका परिणामी विभवांतर क्या होगा, तो निकालेंगे इनको नाम दे दो ए और बी। निकालेंगे ए और बी के बीच परिणामी विभवांतर। तो जब ए और बी के बीच परिणामी विभवांतर निकालेंगे तो ए और बी के बीच परिणामी विभवांतर कितना आएगा? ए और बी के बीच परिणामी विभवांतर वी बराबर होता है I R, ये ले लिया we one, we one बराबर होगा I R, और इसका जो पूरा प्रतिरोध आया था वो आया था आर डबल डैश, तो यहाँ पे लिख लेंगे आर डबल डैश। आई की जगह रखेंगे एक एम्पियर, आर डबल डैश आया था दो ओम, तो ये आ गया दो वोल्ट। तो इन दोनों के बीच जो विभवांतर होगा वो कितना हो जाएगा? दो वोल्ट हो जाएगा। अब विभवांतर आ गया। विभवांतर के बाद क्या करेंगे, जब विभवांतर आ गया तो इसमें निकालेंगे धारा, क्योंकि ये श्रेणी में है और ये भी किसमें है, ये सॉरी ये और इसका ये क्या है, समांतर में है दोनों, तो इसमें और इसमें क्या होगा, विभवांतर समान होगा। अब इसके बीच कुल विभवांतर जो आ गया वो आ गया दो वोल्ट। कुल प्रतिरोध जो इसका आया था वो कितना आया था, चार ओम। तो इसमें निकाल लेंगे धारा, तो निकालेंगे अमीटर का पाठ्यांक, क्योंकि अमीटर नापता है किसको, धारा को, तो इसलिए अमीटर का पाठ्यांक जब निकालेंगे तो अमीटर का जो पाठ्यांक होगा I one मान लो, तो क्या होगा we upon are, तो इसका हो गया V one upon R dash, क्योंकि इन दोनों का जो परिणामी प्रतिरोध आया था वो आया था आर डैश, तो ये हो गया आर डैश। अब we one बराबर आया है कितना, दो वोल्ट, आर डैश बराबर कितना आया है चार, आर डैश बराबर आया था चार, ये आ गया एक बटे दो बराबर जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। इसमें कितनी धारा प्रवाहित होगी, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होगी। यही हमारा आंसर आ रहा है। उम्मीद करते हैं आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। स्क्रीनशॉट इसको लेना हो ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की ओर बढ़ते हैं। तो छोटा सा प्यारा सा फिगर दिया गया है।
इसको विद्युत मेन से मतलब लाइन से जोड़ दिया गया है। इसमें धारा दे रहा है एक एम्पियर की, इसका प्रतिरोध दे रहा है आठ ओम, इसमें धारा दे रहा है आई, इसका प्रतिरोध दे रहा है दो ओम। अब देखो ध्यान से समझते हैं। अभी आप लोगों को बता चुके हैं कि जब प्रतिरोध किसमें होते हैं, समांतर क्रम में होते हैं, तो उनके सिरों के बीच विभवांतर जो होता है वो क्या होता है, समान होता है, विभवांतर समान होता है। अब हम देख रहे हैं यहाँ से कोई धारा गई, इधर अलग बट गई, इधर अलग बट गई, इधर चली गई, इधर चली गई, तो इसमें जो धारा होगी वो समान अलग होगी, इसमें जो धारा होगी अलग होगी। जब धारा अलग अलग है तो ठीक है, तो वो किसमें है, समांतर क्रम में, और जब समांतर क्रम में है तो उनके सिरों के बीच क्या होगा, विभवांतर जो होगा वो क्या होगा, विभवांतर सेम होगा। तो क्या करेंगे भैया, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, निकालेंगे आठ ओम, लिखेंगे चूंकि दोनों प्रतिरोध, या इस प्रकार लिखेंगे चूंकि दो ओम व आठ ओम समांतर क्रम में हैं, समांतर क्रम में हैं, अतः इनके सिरों के बीच विभवांतर, विभवांतर जो होगा वो होगा समान होगा, इनके सिरों के बीच विभवांतर समान होगा। तो जब विभवांतर समान होगा मतलब V1 बराबर V2, इसके सिरों के बीच विभवांतर निकालेंगे, V बराबर होता है I R, तो I की जगह है I और R की जगह दे रहा है दो, इसका V जो टू होगा वो भी होगा I R, I की जगह दे रहा है एक और R की जगह दे रहा है आठ, दो से काटेंगे चार बार जाएगा, I बराबर चार एकम चार ओम। तो ये आ गई परिपथ में धारा, यही हमारा उत्तर है। क्लियर, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ये दे रहा है तीन ओम, ये भी दे रहा है तीन ओम, ये भी दे रहा है तीन ओम, इधर दे रहा है दो ओम। फिर इस प्रकार जुड़ी है इससे सिक्स वोल्ट की एक बैटरी। इस प्रकार ये बन गया फिगर। ये धारा प्रवाहित हो रही है आई। आपसे कह रहा है सेल में प्रवाहित वैद्युत धारा ज्ञात कीजिए, दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है सेल में प्रवाहित वैद्युत धारा, वैद्युत धारा में निकालना और धारा आई बराबर जो होता है वो होता है वी अपॉन आर. तो सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा आर का मान, क्योंकि वी तो दे रहा है, आर निकालना पड़ेगा मतलब परिपथ में तुल्य प्रतिरोध निकालना पड़ेगा। इसके लिए देखते हैं कि यहाँ से वैद्युत धारा गई, यहाँ तो ये आई ही होगी, यहाँ पे जाके तीन भागों में ये विभाजित हो गई। जब ये धारा तीन अलग-अलग भागों में विभाजित हो गई, तीनों में वैद्युत धारा जो है वो भिन्न भिन्न है, तो जब धारा भिन्न भिन्न होती है तो किसमें होते हैं, समांतर क्रम में होते हैं। तो ये तीनों के तीनों किसमें होंगे, समांतर क्रम में होंगे। तो निकालेंगे तीन ओम कॉमा तीन ओम व तीन ओम समांतर क्रम में है, अतः इनके बीच तथा इनका तुल्य प्रतिरोध। जब इसका तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे समांतर क्रम का वन अपॉन are dash बराबर one upon R one, one upon R two, one upon R three हो जाएगा थ्री अपॉन थ्री बराबर एक। तो वन अपॉन are dash बराबर आया एक, आर डैश का वन में मल्टीपल करेंगे आर डैश और ये आया एक, ओ ये आ गया परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। इस ये सॉरी परिपथ का नहीं, इन तीनों का आ गया तुल्य प्रतिरोध। परिपथ का निकालने के लिए अगर इन तीनों के स्थान पे एक कर दिया गया, ये इन तीनों को मिला के एक ओम का प्रतिरोध कर दिया गया, तो अगर यहाँ पे एक होता तो यहाँ से जो धारा जाती वही इससे होके जाएगी, तो धारा इसमें और इसमें क्या हो जाएगी, समान हो जाएगी। जब धारा समान हो जाएगी तो किसमें हो जाएंगे, श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। तो लगाएंगे भैया परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। परिपथ का जब तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे, श्रेणी क्रम का फार्मूला होता है आर बराबर आर वन, आर वन दे रहा है कितना, दो, are to दे रहा है एक, तो बराबर आ गया तीन ओम। ये आ गया परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। हमें निकालनी है परिपथ में प्रवाहित धारा। तो परिपथ में प्रवाहित धारा स्मॉल आई, आई बराबर होता है we upon are. कितने वोल्ट की बैटरी है? छः वोल्ट की, वी हो गया। प्रतिरोध कितना आया? तीन, तीन से डिवाइड करेंगे, तीन दूनी छः, दो। क्या आ गया आंसर? दो ओम आ गया आंसर। ये तो हो गई परिपथ में प्रवाहित धारा। अब कह रहा है दो ओम के सिरों के बीच विभवांतर की गणना कीजिए। तो देखो यहाँ से धारा जो प्रवाहित होगी वही इससे होके जाएगी। तो अगर इसमें दो एम्पियर की वैद्युत धारा है, कितनी धारा है? दो एम्पियर की वैद्युत धारा है, तो इसमें भी कितनी धारा होगी? दो एम्पियर की ही वैद्युत धारा होगी। इसमें निकालेंगे वैद्युत धारा दो एम्पियर की, तो निकालेंगे दो ओम के प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर we dash. We बराबर होता है I R, I दे रहा है आई इंटू are की जगह दो, तो we dash बराबर आई जो आ रहा है वो कितना आ रहा है? दो एम्पियर, और ये भी दे रहा है दो, तो we dash बराबर हो गया चार वोल्ट। ये हो गई इसमें क्या, इसके सिरों के बीच विभवांतर we dash बराबर हो गया चार वोल्ट। तो ये हमारा आंसर हो गया थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का। क्वेश्चन को आप लोग देख लें, नोट कर लें अच्छे से। जिसको समझ में नहीं आ रहा है वो क्वेश्चन को दोबारा रिवर्स करके भी देख सकते हैं, वीडियो को आसानी से समझ में आ जाएगा। बस इसको दोबारा घर में ज़रूर लगाएं, ठीक है भैया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, question number thirty six. Question number thirty six की ओर बढ़ते हैं। थर्टी सिक्स में कह रहा है ए और बी के बीच टेन की पावर एट इलेक्ट्रॉन टेन की पावर माइनस फोर सेकेंड से प्रवाहित तो होते हैं। टेन की पावर एट इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या दे रहा है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो दे रहा है एन बराबर टेन की पावर एट, और कह रहा है कितने सेकंड में, जो समय दे रहा है टी बराबर वो दे रहा है टेन की पावर माइनस फोर सेकेंड, इतने सेकंड में प्रवाहित तो होते हैं। कह रहा है कितनी वैद्युत धारा किस दिशा में प्रवाहित होगी। कह रहा है वैद्युत धारा का मान पूछ रहा है, ई का मान दे रहा है एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई बराबर one point six into ten की पावर माइनस के नाइनटीन कूलाम। अगर ना भी दिया गया होता तब भी आप आसानी से ये आपको याद होना चाहिए कि एक इलेक्ट्रॉन पर इतना जो होता है निगेटिव चार्ज होता है। कह रहा है धारा वैद्युत धारा का मान ज्ञात कीजिए, तो वैद्युत धारा आई बराबर जो होता है वो होता है क्यू अपॉन टी। क्यू बराबर होता है N E upon T, Q बराबर एन ई, नीचे दे रहा था टी। आई बराबर एन का मान दे रहा है टेन की पावर एट, ई का मान होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, टी दे रहा है टेन की पावर माइनस फोर। तो आई बराबर जो होगा ये टेन की पावर माइनस फोर ऊपर जाएगा, काय का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो आठ और चार ये प्लस के कितने हो जाएंगे, आठ चार बारह, और माइनस के उन्नीस में बारह को घटा देंगे तो आ जाएगा कितना, one point six into ten की पावर माइनस के सेवन एम्पियर। जब इतनी वैद्युत धारा प्रवाहित होगी, ये आ गया वैद्युत धारा स्मॉल आई का मान। और ये हमेशा इलेक्ट्रॉनों की विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है, इसलिए ए से क्या होंगे, जब इलेक्ट्रॉन ए से बी की ओर जा रहे हैं तो वैद्युत धारा क्या होगी, बी से ए की ओर प्रवाहित होगी। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन हो गया, थर्टी सेवन की ओर बढ़ते हैं। Question number thirty seven, thirty seven देखते हैं, एक इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा में गति करते हुए एक दशमलव एक मिली एम्पियर की वैद्युत धारा उत्पन्न करता है। एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है कि अपनी कक्षा में गति करते हुए एक दशमलव एक एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित करता है। तो वैद्युत धारा जो दे रहा है आई बराबर वो दे रहा है एक दशमलव एक एम्पियर। ये आ गई वैद्युत धारा स्मॉल आई। कह रहा है इलेक्ट्रॉन की अपनी कक्षा में गति करने का आवर्त काल ज्ञात कीजिए, मतलब टी निकालना है, तो समय निकालना है, समय टी बराबर। अब अगर यहाँ से देखा जाए तो आई बराबर होता है क्यू अपॉन टी, तो टी को अगर इस तरफ ले जाएंगे, आई को इस तरफ लेके आएंगे तो टी बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन आई। क्या हो जाएगा, टी बराबर, टी बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन आई। टी बराबर क्यू, क्यू कितना दे रहा है, क्यू होता है N E upon I. N दे रहा है एक इलेक्ट्रॉन, तो एन की जगह हो गया एक, ई की जगह हो जाएगा one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, आई दे रहा है वन पॉइंट वन, दशमलव से दशमलव क्या किया, काट दिया। जब दशमलव से दशमलव कट गया तो ये टी बराबर जो आएगा वो आएगा सोलह बटे ग्यारह इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। अब इससे डिवाइड कर देंगे, करेंगे तो टी बराबर आएगा ग्यारह से डिवाइड करेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, सोलह में ग्यारह गए बचे पाँच, दशमलव लगा दिया, कितने हो गए पचास, ग्यारह चौको चवालीस, पचास में चवालीस गए बचे छः, मतलब साठ, ग्यारह पचे पचपन इंटू टेन की पावर माइनस के नाइनटीन, सॉरी अच्छा ये जो धारा थी वो थी मिली एम्पियर, ये थी मिली एम्पियर। तो जब मिली एम्पियर को एम्पियर में बदलेंगे तो 1.1 point one into ten की पावर माइनस के थ्री एम्पियर, तो यहाँ हो जाएगा वन टेन की पावर माइनस थ्री। जब ये माइनस थ्री ऊपर जाएगा तो हो जाएगा प्लस का, और जब माइनस थ्री प्लस का हो गया तो प्लस के माइनस माइनस के उन्नीस में प्लस के थ्री घटाएंगे, क्या बचेगा, प्लस का सोलह बचेगा। ये आ गया सिक्सटीन, ये आ गया टी का मान इतने सेकेंड। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ओर बढ़ते हैं। Question number thirty eight, thirty eight देखते हैं क्या दे रहा है। कह रहा है एक वैद्युत चालक में three point two into ten की पावर बीस इलेक्ट्रॉन प्रति सेकंड प्रवाहित होते हैं। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या दे रहा है three point two into ten की पावर बीस इलेक्ट्रॉन, इतने इलेक्ट्रॉन हो गए, ये हो गया स्मॉल एन का मान। इसके बाद कह रहा है प्रति सेकंड, तो जो समय दे रहा है वो कितना दे रहा है, जो समय जो है स्मॉल टी बराबर वो दे रहा है एक सेकंड, ये हो गया स्मॉल टी का मान। इसके बाद कह रहा है कि चालक में धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो धारा जब निकालेंगे आई बराबर, आई बराबर होता है क्यू अपॉन टी, क्यू बराबर होता है एन ई अपॉन नीचे दे रहा है टी, एन भैया कितना दे रहा है three point two into ten की पावर ट्वेंटी, ई कितना होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, टी कितना दे रहा है एक, मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस तीन जब निकाले तो आ गया इक्यावन, एक और दो, दो अंक बाद दशमलव, बीस में उन्नीस जाएंगे, जब बीस में उन्नीस घटाएंगे तो बचेगा टेन की पावर एक, इसमें गुणा करेंगे तो आई बराबर आ गया इक्यावन सौ बीस, दो अंक बाद दशमलव था, दो अंक बाद दशमलव लगा दिया तो आई बराबर जो आया हुआ है इक्यावन दशमलव दो एम्पियर। इतनी जो है वो वैद्युत धारा प्रवाहित होगी। ये हो गई हमारी वैद्युत धारा। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यहाँ पे ही लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कह रहा है कि एक वैद्युत हीटर पर 120 वोल्ट का विभवांतर है। विभवांतर जो दे रहा है V बराबर दे रहा है 120 वोल्ट। 120 वोल्ट का विभवांतर है और कह रहा है 10 कूलाम आवेश प्रवाहित होता है। आवेश जो है Q बराबर वो दे रहा है 10 कूलाम। 10 कूलाम का आवेश प्रवाहित होता है। कह रहा है हीटर में कितनी ऊर्जा उत्पन्न होगी? तो देखो हीटर की ऊर्जा, उत्पन्न ऊर्जा, तो ऊर्जा बराबर होता है W बराबर V into Q. तो W बराबर जो आएगा, V दे रहा है 120 वोल्ट, Q दे रहा है 10, तो W बराबर आ गया 1200 जूल। और ये हमारा हो गया क्या आंसर। इस प्रकार क्वेश्चन 39 नंबर तक क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की ओर। स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर 40 की ओर बढ़ते हैं। 40 दे रहा है 100 वाट तथा 220 वोल्ट के बल्ब के तनु का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो शक्ति दे रहा है 100 वाट की शक्ति, या इसी को बोल देते हैं सामर्थ्य, और P से P से डिनोट करते हैं, और P बराबर दे रहा है 100 वाट। विभवांतर दे रहा है V बराबर वो दे रहा है 220 वोल्ट, 220 वोल्ट का विभवांतर है। कह रहा है कि तनु का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। क्या निकालना है भैया? प्रतिरोध। जब प्रतिरोध निकालेंगे R बराबर तो होता है V square upon P। तो R बराबर we square मतलब 220 स्क्वायर है तो 220, P दे रहा है 100 वाट, जीरो से जीरो कैंसिल हो गए। R बराबर 22 का 22 में गुणा करेंगे आएगा चार सौ चौरासी ओम। ये आ गया हमारा आंसर। तो इस प्रकार 40 नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट हो गए। अब पर डे न्यूमेरिकल के हम लोग 10 न्यूमेरिकल पर डे पढ़ेंगे class-10th के, तो इसलिए पर डे आप लोग सुबह वीडियो देखिए। प्रतिदिन आप 10 numerical कंप्लीट करते हैं, बहुत जल्द ही सिलेबस खत्म हो जाएगा, आपके ऊपर भी बर्डन ज़्यादा नहीं पड़ेगा और हम भी 10 numerical के लिए आसानी से टाइम निकाल पाएंगे।
तो राधे राधे दोस्तों, आप सब अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.